So hello friends, welcome to the new video of Market Trader. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं NIFTY, BankNIFTY और FINNIFTY के बारे में कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में मार्केट यहाँ पर किस तरीके से कामकाज कर सकता है। बिकॉज अगर आपको ध्यान होगा तो आज आपकी NIFTY की यहाँ पर एक्सपायरी थी और एज एक्सपेक्टेड कि हमने कल कहा था कि हाँ ये चीज़ एक्सपेक्टेड नहीं थी भाई, बिल्कुल हाँ मैं आपको बता देता हूँ कि हमने क्या एक्सपेक्ट किया था या सारे एक्सपर्ट्स ने हंड्रेड में से जो है आपका, आप ये मान के चलिए कि सिक्सटी परसेंट एक्सपर्ट का ये मानना था कि रेट कट होगा कितना आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, या आप सीधा सीधा सिंपल मान के चलो, सिंपल मान के चलते हैं पच्चीस बेसिस पॉइंट से जो है आपका रेट कट होगा। लेकिन हुआ कितना, पचास बेसिस पॉइंट से रेट कट हुआ। और साथ में इन्होंने ये भी कहा कि जो आने वाले अभी अगले क्वार्टर्स हैं उनमें हम पचास बेसिस पॉइंट का और रेट कट कर सकते हैं। देखना पड़ेगा कि उस टाइम पे इकोनॉमी कैसे ड्राइव कर रही है। तो ये थोड़ा सा सरप्राइजिंग था और यूएस मार्केट ने इसको सेलिब्रेट किया। लेकिन हुआ क्या एट द एंड वहाँ पर कि ऊपरी लेवल्स पे जो है मार्केट खूब अच्छा खासा भागा, उसके बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आ गई। एग्जैक्टली डिट टू हमारे मार्केट ने उसको कॉपी किया है। NIFTY ने अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग दी, BankNIFTY ने गैप अप ओपनिंग दी। गैप अप ओपनिंग देने के बाद और रैली आई मार्केट में, लेकिन बाद में क्या हुआ, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हमको देखने को मिली। यूएस फ्यूचर्स देखोगे तो फिर से अगेन बुलिश हो चुके हैं, चार सौ पॉइंट की तेजी हमको दिखा रहे हैं। तो यानी कि आज शाम को यहाँ पर यूएस डाउ जोन्स हो गया या आपका नैस्डैक हो गया, ये अगेन यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग दे सकते हैं या फिर एक पॉजिटिव क्लोजिंग हमको दे सकते हैं। ये इंडिकेशन हमको यूएस फ्यूचर्स से देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी चलते हैं हमारे मार्केट्स के चार्ट्स पे और पहले ये भी देख लेते हैं कि आज कौन कौन से सेक्टर थे जो मार्केट में भाग रहे थे। तो यहाँ पर मैं अगर देखूँ, let me show you guys, so आपको देखने को मिलेगा कि मैं इसको परसेंटेज वाइज में कर लेता हूँ। हाँ देखो, तो ऑलमोस्ट सारे के सारे सेक्टर्स यहाँ पर आज आपको गिरावट में देखने को मिलेंगे। डेढ़ दो एक डेढ़ दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। सिर्फ कौन-कौन से ऐसे सेक्टर थे जो मार्केट में होल्ड, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि मार्केट को होल्ड करवा रहे थे, लेकिन हाँ इंडेक्स थोड़ा सा पॉजिटिव में थे। तो आपका एफएमसीजी सेक्टर अगर आप देखोगे तो एफएमसीजी सेक्टर आधा परसेंट की तेजी में था। NIFTY प्राइवेट बैंक, जिससे BankNIFTY आज आपको पॉजिटिव देखने को मिल रहा था, वो भी आधा परसेंट की तेजी में था। फिर आपका NIFTY रियलिटी, NIFTY रियलिटी भी आधा परसेंट की तेजी में था। ऑटो सेक्टर आधा परसेंट की तेजी में था और यही FINNIFTY वाला है। बाकी सारे के सारे अगर आप देखो रेड में क्लोज आपको देखते हुए मिले हैं। पीएसयू, NIFTY पीएसयू बैंक यानी सरकारी बैंक, क्या तुड़ाई उनमें ढंग से हो रही है, नीचे को लगातार फिसलते जा रहे हैं। अब आपको देखने को मिलेगा कि यार BankNIFTY तो ऊपर जा रहा है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं वो नीचे गिर रहे हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्राइवेट बैंक्स ऊपर जा रहे हैं, ना कि सरकारी बैंक। सरकारी बैंक्स की रैली जनवरी फरवरी में हुई थी बहुत तगड़ी तरीके से, अभी टाइम चल रहा है प्राइवेट बैंक्स का। अब बात करते हैं NIFTY में और BankNIFTY में अगर आप देखोगे तो हालांकि क्लोजिंग तो BankNIFTY में पॉजिटिव हुई है दो सौ सत्तासी पॉइंट, लेकिन उस हिसाब से जब मार्केट ऊपर गया था थोड़ा सा नीचे यहाँ पर फिसलता हुआ दिखाई पड़ा हमको।
थोड़ा सा डिटेल में इसको समझते हैं कि प्राइस प्राइस एक्शन तो देखो अभी यहाँ पर फिलहाल के लिए क्या है, अब बन सकता है बिकॉज ये जो इवेंट था बहुत बड़ा ये निकल चुका है। थोड़ा सा डेली टाइम फ्रेम पर इसको समझने का ट्राई करिए दोस्तों कि ये NIFTY का डेली टाइम फ्रेम मैंने ओपन करके रखा हुआ है। NIFTY ने क्या किया, एक बड़ी रैली दी, बड़ी रैली के बाद रिट्रेसमेंट लिया, फिर मार्केट गया, फिर मार्केट इस कंजक्शन जोन में यहाँ पर फंस गया। अब इसको यहाँ से ब्रेकआउट देना था या मार्केट को यहाँ से निकलना था, कहीं ना कहीं तो अभी भी निकलना, अभी भी निकला नहीं, क्लोजिंग इसने इस बॉक्स पैटर्न के बीच में दी है। So what we are expecting, अभी यहाँ पर क्लियरिटी देखो क्या है, सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूँ। पिछले आठ सालों का या दस सालों का हिस्ट्री रही है, जब जब फे, फेड ने रेट कट किया है मार्केट में गिरावट हुई है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना कि ये गिरावट सदा बाहर नहीं चलती, उसके बाद मार्केट में कुछ टाइम बाद तेजी आ जाती है। तो अगर हम उस हिस्ट्री को रिपीट करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग मार्केट में यहाँ पर थोड़ा सा सेल ऑफ आ सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखना। लेकिन ऐसा नहीं कि सब कुछ पोर्टफोलियो में निकाल दिया, जो आपके लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म वाले इन्वेस्टर्स को चिंतित रहने की जरूरत नहीं, जो स्विंग ट्रेडर है उनको थोड़ा सा यहाँ पर चिंता करने की जरूरत पड़ सकती है। तो हिस्ट्री ये कहती है कि जब भी फेड रेट कट करता है मार्केट में गिरावट आती है, लेकिन ज़्यादा लंबे समय तक गिरावट नहीं, फिर मार्केट में एक रिकवरी आ जाती है ऊपर के लिए। तो ये अगर हम इस अकॉर्डिंग चलें, इसको ध्यान में रखते हुए चलें, तो फिर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं which I want to share with you. तो ये NIFTY का दोस्तों पंद्रह मिनट का चार्ट है। मैं इस इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। अब आपको क्लियर देखने को मिलेगा कि लास्ट टाइम पे क्या हुआ था। मार्केट पिछले कुछ दिनों से, NIFTY की मैं बात करूं, पिछले चार से पाँच दिनों से इसी लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ यहाँ पर जा रहा है। अगर आप देखोगे तो मल्टीपल टाइम मार्केट इस लेवल पर आता है, फिर यहाँ से ऊपर के लिए निकल जाता है। ठीक है, तो कल के ट्रेडिंग सेशन की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो twenty five thousand three hundred इस पर्टिकुलर लेवल पर कहीं अगर हमको छोटा मोटा गैप डाउन या फ्लैट ओपनिंग के बाद एक जैसे शार्प डाउन साइड के लिए आता है, ऐसा कुछ मौका मिलता है, तो ये हमारे लिए क्या कर सकता है NIFTY में, ये लेवल हमारे लिए as a dip buying level की तरह काम कर सकता है। गॉट इट? तो ये पहला लेवल आपका रहा। दूसरा दोस्तों आपका बाइंग लेवल मैं नहीं कंसिडर करूंगा, मे भी हो सकता है कि जैसे कि हमने देखा कि डाउ जोन्स में यूएस फ्यूचर्स में एक अच्छी खासी तेजी, आ, मैं आपको दिखाता हूँ, यूएस फ्यूचर्स में हमको एक अच्छी खासी तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो लेट सपोज कि आज रात को जो है यूएस मार्केट भागते हैं और कल सुबह हमको एक गैप अप हमको एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में हम कुछ नहीं कर सकते बिकॉज हमारे पास ऊपर के लेवल्स है नहीं, और अब ब्रेकआउट ब्रेकआउट पर बाय करना थोड़ा रिस्की बन चुका है, समझ गए, क्योंकि इवेंट निकल चुका, अभी तक इवेंट था तो हम थोड़ा सा सेफर साइड थे, इवेंट अब गया। तो इसलिए मैं क्या कहूँगा कि अभी ब्रेकआउट बाइंग मत करिए, क्योंकि ऊपर हमारे पास अभी कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल नहीं है जिसको हम ऐसा मान के चलेंगे भाई इस लेवल तक मार्केट जा सकता है। तो डिप बाइंग लेवल करेंगे, मार्केट अगर कल ब्रेकआउट देता है या एक बहुत बड़ा गैप अप देता है तो उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पर करूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दूसरा मैं आपको जो सेलिंग लेवल बता रहा हूँ that that is the twenty five thousand two hundred eighty, पच्चीस दो सौ अस्सी, यानी कि मार्केट इस सपोर्ट लेवल को तोड़ता है, इसके नीचे निकलता है, तो हम यहाँ पर सेलिंग साइड के लिए NIFTY को देख सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये अपने माइंड में रखना।
बात करते हैं दोस्तों BankNifty की, तो एज सिंपल रखते हैं हम इसको, थोड़ा सा फटाफट से एक बार डेली टाइम फ्रेम देखते हैं। डे-, डेली टाइम फ्रेम पर क्या हमने देखा कि लास्ट टाइम जो BankNifty का हाई था वो था तिरपन हज़ार तीन सौ सत्तावन। आज के दिन पे जो NIFTY का हाई है वो है तिरपन हज़ार तीन सौ तिरपन, यानी कि चार पॉइंट है ना, चार पॉइंट से, हाँ चार पॉइंट से जो है ये अपना हाई लगाने से बचा है BankNifty, बट इसने दस तक दे दी है यहाँ पे। तो ये लेवल क्या आपको लगता है बाइंग के लिए सही है? मुझे नहीं लगता ये लेवल बाइंग के लिए सही होने वाला है, breakout level specially BankNifty में, क्योंकि यार देखो हमने कई बार देखा है जो रेजिस्टेंस होता है उसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, उसको इज्जत देनी चाहिए। हाँ एक बारी के लिए अपने ब्रेकआउट तोड़ के ऊपर के लिए निकल जाए तब तो देखो हम बोल सकते हैं कि भाई चलो अब ये ब्रेकआउट दे के ऊपर निकल गया, अब इसको बाई करेंगे। लेकिन अभी जब भी हमने देखा है प्रीवियस रेजिस्टेंसेस पे मार्केट आता है वहाँ पर थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर रहता है, सेलिंग हो ना हो लेकिन प्रेशर रहता है बायर्स पे, अ, क्योंकि सेलर्स वहाँ पर थोड़ा सा अपना रौब दिखाना शुरू कर देते हैं। तो इस ले-, इस चीज़ को आप माइंड में ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर किस तरीके से हम ट्रेड करके चल सकते हैं BankNifty में। तो ये रहा वो जो मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पर दिखा रहा है। इसने भी एक रेंज बनाई है यहाँ पर, इस लेवल को आज होल्ड करने का बहुत स्ट्रांगली ट्राई किया है। लेवल है बावन हज़ार नौ सौ का, ठीक है, fifty two thousand nine hundred. अब यहाँ पर देखिए fifty two thousand nine hundred का जो लेवल है ये हमारे लिए क्या करने वाला है, as a dip buying level की तरह काम करने वाला है, बिकॉज आज इसने काफ़ी हार्ड ट्राई किया है यहाँ पर सपोर्ट लेने का। तो fifty two thousand nine hundred हमारे लिए एज अ बाइंग लेवल की तरह काम करने वाला है ऊपर की तरफ। गॉट इट? अगर मार्केट हमें मौका देता है तो की मैं बात कर रहा हूँ। बाकी अगर आप कहोगे कि ब्रेकआउट बाइंग करनी है हमें, तो मैं कहूँगा कि भाई ब्रेकआउट बाइंग के लिए आपको वेट करने पड़ेगा fifty three thousand three hundred fifty. Again जैसा कि मैंने NIFTY में समझाया आपको, वैसे BankNifty में समझा रहा हूँ, रिस्की है ब्रेकआउट पे बाइंग, रिस्की है, रिस्की थी और रिस्की आने वाले फ्यूचर में रहेगी। लेकिन अब, अ, BankNifty बहुत एग्रेसिव मोड में दिखाई पड़ रहा है, प्राइवेट बैंक्स बहुत एग्रेसिव मोड में दिखाई पड़ रहे हैं, ICICI bank, HDFC bank, आपका ये बैंक जो है कोटक बैंक, थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि कुछ, अ, जोश आ गया है इनमें थोड़ा सा, और एनबीएफसीज तो, अ, ब्रेकआउट देता है तिरपन तीन सौ पचास के ऊपर और मार्केट इस लेवल के ऊपर होल्ड करता है, तो हमको एक अनदर फर्दर बाइंग देखने को मिल सकती है ऊपर के लिए। तो ये दो बाइंग लेवल रहे। सेलिंग लेवल की बात करता हूँ fifty two thousand eight hundred twenty, बावन आठ सौ बीस के नीचे अगर दोस्तों BankNifty निकलता हुआ दिखाई पड़ता है तो हमको यहाँ पर एक सेलिंग आती हुई दिखाई पड़ सकती है, जिसमें काफ़ी अच्छा खासा स्पेस डाउन साइड के लिए आ, मिल सकता है हमें। तो सेलर्स भी अब एक्टिव रहना यहाँ पर, अब बिल्कुल भूल मत जाना सेलिंग के बारे में। जब सेलिंग का मौका आ रहा है तो ऐसा मत करना कि बाइंग बाइंग करना, और जब बाइंग थी मार्केट में तब तुम सेल किए जा रहे थे, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना। This is the regist sorry breakdown level, selling level. तो ये रही BankNifty की एनालिसिस। अब दोस्तों यहाँ पर बात करने वाले हैं हमारा टेलीग्राम चैनल है Market Trader ऑफिशियल नाम से, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। क्या हुआ ना दोस्तों कि मार्केट अभी थोड़ा सा ना मुझे अनकंफर्टेबल सा दिखाई पड़ रहा है ट्रेड करने के लिए। जैसे मैं स्विंग ट्रेड भी लेता हूँ तो स्विंग ट्रेड में मैं क्या करता हूँ, स्विंग ट्रेडिंग में यहाँ पर चार्ट शेयर कर देता हूँ आप लोगों के साथ। आपने देखा होगा प्रीवियसली चार्ट शेयर करता रहता हूँ। मैं आपको लिटरली बताऊँ, मैंने कोई फ्रेश पोजीशन इन चार पाँच दिनों में नहीं बनाई है। खुद को मैं बहुत कंट्रोल कर रहा हूँ कि यार नई फ्रेश पोजीशन ना बनाऊँ, फिर भी वो मन है ना एक ट्रेडर का लालच, अर्ज सी होती है, वो खुजली सी होती है हाथ में, चलो कोई ट्रेड लेता हूँ, कोई ट्रेड लेता हूँ। मैंने पिछले दो तीन दिन से कोई स्विंग ट्रेड नहीं लिया है, बस वेट कर रहा हूँ कि मार्केट एक बार डायरेक्शन अपने डिसाइड करे कि निकलना कहाँ चाह रहा है। वो पता ही नहीं रहा मार्केट ने, इवन आज के दिन पे भी नहीं बताया हमें। तो वो मुझे एक डायरेक्शन क्लियर मिल जाए ना तो मैं स्विंग ट्रेडिंग के चार्ट्स फिर आपको टेलीग्राम पर शेयर करूँ। लेकिन कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं मिल रही, इसमें मैं टेलीग्राम पर भी कुछ अपडेट नहीं कर रहा, सिर्फ लेवल्स अपडेट कर रहा हूँ इंट्राडे के। तो इसलिए आप ध्यान में रखना इस चीज़ को, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और इंस्टाग्राम पे मैं डेली यहाँ पर अपडेट देता रहता हूँ, इन्फॉर्मेटिव कंटेंट डालता रहता हूँ। एक हज़ार फॉलोअर का हम कल हमने पूरे कर लिए हैं। आज यहाँ पर एक छोटा सा केक भी कट करूँगा मैं, तो फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आ, या इंस्टाग्राम हैंडल आप आईडी सर्च भी कर सकते हो। Now let's talk about the fin Nifty. Fin Nifty में क्या करते हैं, एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पर चलते हैं। अब इस महाशय ने क्या किया, इसने अपना ऑल टाइम हाई कल ही तोड़ दिया था और वहाँ से ऊपर में एक डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न बनाई जिसको हम ग्रेव स्टोन डोजी कहते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रेव स्टोन डोजी, पर कलर इसका हरा है। तो वही है ना, क्लियरिटी नहीं दे रहा मार्केट कि मैं जाऊँ किधर। आज तो देखो आपका ये भी क्लियर हो गया है, फेड वाला इशू भी निकल निपट गया है। तो अब दो तीन दिन मेरे को लगता है मार्केट बताएगा हमें, दो तीन दिन में क्लियर कर देगा अपनी डायरेक्शन। फिर मैं आपको यहाँ पर बढ़िया से अपडेट कर दूंगा कि हाँ अब हम इस तरफ का स्विंग ट्रेड ले सकते हैं। बात करें दोस्तों अगर FINNIFTY की तो twenty four thousand three hundred fifty, चौबीस तीन सौ पचास as a dip buying level हमारे हमारे लिए काम करने वाला है। इस लेवल पर आप सचेत रहना और जब तक मार्केट अब सॉरी जब तक मार्केट चौबीस छः सौ के ऊपर नहीं निकलता तब तक हमको बाइंग के बारे में ब्रेकआउट में नहीं सोचना। हाँ, इस तरीके से जो रिस्की ट्रेडर हैं वो प्लान कर सकते हैं, लेकिन मैं इस टाइप का ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, या तो डिप बाइंग में या फिर ब्रेकआउट के बाद, जब ब्रेकआउट के बाद मार्केट होल्ड कर लेता है तब, इस तरीके से। सेलिंग लेवल की बात करता हूँ दोस्तों FINNIFTY में, तो वो होगा चौबीस तीन सौ के नीचे जब FINNIFTY निकलेगा, तो यानी कि इस पर्टिकुलर लेवल का अगर ब्रेकडाउन देता है FINNIFTY तो मैं यहाँ पर सेलिंग के लिए प्रेफर कर सकता हूँ। दोस्तों मैं वीडियो के बीच में बोलना भूल गया था कि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, पहली बार आए तो बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। इसलिए मैं वीडियो के एंड में बोल देता हूँ और I hope कि आपने ये पहले ही कर दिया होगा, नहीं किया तो आप अभी कर सकते हो। Thank you so much for watching दोस्तों, अपना प्यार ऐसे बनाए रखना। और आपने क्या कैरी करके रखा था, कॉल पुट सब टेली सॉरी सब कमेंट बॉक्स में लिखो, मैं आपका हर एक पर्सन का कमेंट पढ़ता हूँ। Okay, thank you so much for watching.